दोस्तो हमारा देश भारत एक और नाम से जाना जाता है और वो है डायबिटीज कैपिटल ऑफ दे वर्ल्ड इसका आर्थ है कि हमारे देश में सबसे अधिक डायबिटीज के मरीश हैं दोस्तो रिशी मुन्यों की कड़क नियम वाली ये भूमी में भारत वासी किस दिश्चा में चल पड़े हैं जो ऐसा हो रहा है क्या यह हमारे बौधिक गौरों पे कलंक नहीं और अगर कलंक है तो दोस्तो हमें से धूना पड़ेगा तो मेडिकल साइन्स के हिसाब से समझते हैं कि डायबिटीज होती क्यों है हमारे शरीर में पतली सी ग्रंती होती है जिसका नाम है पैंक्रियास वह पैंक्रियास में छोटे छोटे बीटा सेल्स होते हैं वह बीटा सेल्स इंसूलिन नाम का हर्मोन बनाते हैं जब यह बीटा साल में साइन्टिस्स ने यह दून के निकाला है कि इन बीटा सेल्स में वाइटमिन डी रिसेप्टर से मतला वाइटमिन डी का बहुत बड़ा रोल है इंसुलिन प्रोडक्शन में और इसका साइन्टिफिक एवेडेंस आपको जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक को ०् अब जानते हैं कि हमने कहां से मिलता है हम जो काने नदोस्तों उसमें मैं थोड़ा सा मुआ इन मिलता है अब आप यह आश्यर देखियें कि सभी देशों को भारत से कंपेर किया जाए तो भारत में सबसे अधिक सूरी की करणे मिलती है मतलब 8 मैने साल भर में 8 मैने हमें सूरी की किरने मिल रही है और फिर क्यों डायबिटीस हमारे देश में सबसे जादा है और हमें अब क्या करना है कि डायबिटीस कम हो जाए हमें जन जागरन की जरूरत है सबसे पहले दोस्तों यह डिसाइड कर लीजिए कि सुबह के पहले दो से तीन घंटे हमारे स्वास्त के लिए हमें सुबह सबसे पहले जल्दी उठना है फिर पेट सौ प्रतिशत साफ करना है और फिर तेल मालिश करके धूप का सेवन करना है और यह धूप का सेवन कैसे करें कब करें और कब नहीं करने करें इसके लिए एक पुस्तक है जो इंग्लिश में द गोल्डन रेस के नाम से उपलब्ध है और हिंदी में कंचन किरने और डायबिटीस न हो इसके दूसरे कारण जानने के लिए हम अगले वीडियो में आपसे ज झाल